Hey everyone, welcome back to my channel और आज की वीडियो में हम discuss करेंगे albedo previous वीडियो में हमने बात कि थी insulation और वो factors कुन कुन से होते हैं जो insulation के variation को define करते हैं उनके बारे में हमने discuss किया था अगर आप वीडियो देखना चाते हो तो आप आई बटन पर click करके insulation और radiation के नाम से संकी रेजिस हैं उनको reflect कितनी इस पावर से करती हैं वही उसका albedo कहा जता है यानि कि the capacity of a surface to reflect the sun's rays is called is albedo कि albedo किसी भी surface का albedo जितना high होगा वहां का temperature उतना ही low होगा और जितना अगर वहां का albedo कम है किसी भी location पर तो वहां का temperature high होगा जैसा कि हम सभी भी जानते कि अर्थ जो solar energy उसको सभी पूरी solar energy को absorb नहीं कर पाती जो बहुत कम मात्रा होती जिसको solar energy को absorb कर पाती है और atmosphere को गरम रखती है कि जिससे ज़्यादा जो हमारे चारों तरफ का वातावरन जान तो ज़्यादा थंडा हो पाता है और नहीं ज़्यादा गरम हो पाता है यह automatically earth में ऐसी power है कि वो surface जिसमें capacity होती है sun की raises को reflection की कि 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 इतनी power से वो reflect कर रहा है वही उसका albedo कहलाता है earth के albedo 31% है यानि कि 31% जो sun की raises होती है उनको earth वापिस reflect करके space में भेज देती है वही earth का albedo कहलाता है lastly conclusion में हम क्या बता सकते हैं कि कोई भी black surface जो होता है यानि कि जो dark color का surface होता है वो उसका albedo zero होता है यानि कि उसमें absorb power बिल्कुल क्या होती है ज़्यादा होती है reflection power कम होती है जैसे ही अब बता भी सकते हैं कि सर्दियों में ज़्यादा तर जो हम black color का use करते हैं यानि कि dark color के कपड़े पहनते हैं क्यों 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 क्योंकि sun की raises को जितनी भी मिलती है उनको absorb करके heat warm up करते हैं वहीं पर अगर हम बात करें गर्मियों की तो उनमें light color ज़्यादा use किये जाते हैं क्योंकि उनमें क्या होती है reflection की power होती है कि sun की raises जैसे ही टकराएंगी वह वापिस reflect हो जाएंगी और heat या जो वह warm up है वह कम मिल पाएगा तो इसलिए इनके जो रंग है यानि कि surface का भी काफी effect पड़ता है अलबीडो पर तो जैसे हम बात कर सकते हैं कि कोई भी black surface होता है जैसे black color में zero अलबीडो होता है और reflection की power उसमें बिल्कुल कम होती है उसमें absorb जादा होता है और white color जो होता है वो जादा से जादा reflect करता है absorb उसमें कम कर पाता है कि जो अलबीडो की सबसे जादा जो capacity है यानि कि जो power है reflection की वो सबसे जादा किसमें है ice और snow में होती है कि वो जितनी जल्दी sun की raises वहाँ पर आती है snow या ice पर पड़ती है वो उतनी ही जल्दी उनको reflect कर देती है जो snow और ice की reflection जो power होती है वो 90-95% होती है यानि कि वो absorb बहुत कम मातरा में करती है और बाकी सबी को reflect कर देती है सबसे जादा power अलबीडो की किसमें है ice और snow में मिलती है आगे हम बात कर रहे है forest की forest जो है वो सबसे जादा solar energy को absorb करती है 10-15% कोई वो reflect करते है यानि कि उनका अलबीडो बहुत कम हो पाता है और वो reflection power कितनी है forest में 10-15% जो absorb करने की जो power है forest में वो सबसे जादा है वो कितनी 85-90% जिसको वो absorb कर लेते हैं और जो photosynthesis जो process होती है कि खाना बनाने की जो प्रक्रिया होती है पोदों की वो भी किस से करते है वो सन की raises से ही करते है आप जबर्लज से करते हैं लास्टली हम बात कर रहें clouds की जो clouds की की जो capacity होती है एल्बीडो की वो clouds पर depend करती है कि clouds thickness कितनी है उन में तो जो clouds की जो albedo power होती है reflection की जो power होती है 50-80% कि जो अमने बात की कि वो किस पर depend कर रही है thickness of clouds पर कि clouds कितने ज़्यादा thick है या thin है तब ही वो albedo उसको show कर पाती है ओके friends तो यह अमने albedo के बारे में discuss किया next video में हम बात करेंगे heat budget के बारे में I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आपके लिए helpful भी रही होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो like करें, share करें and subscribe my channel thank you so much and have a nice day